बिल्कुल ही झटपट से और बहुत ही आसान तरीके से बन जाने वाली ये रेसिपी है Mooli ke paranthe। आज हम लोग इसको ट्राई करने वाले हैं। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, पहले तो दो या तीन अपने हिसाब से मूली ले लेते हैं, उसको पील आउट करके और फिर उसको बढ़िया से कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने से क्या होता है कि मूली में जब हमने आ, नमक और मिर्च ऐड करना है तो उसके बाद इसके इसका जो कड़वापन है वो थोड़ा सा निकल जाता है। तो आइए इसमें हल्का सा हम लोग लाल मिर्च पाउडर और सफ़ेद नमक जो होता है उसको थोड़ा सा ऐड कर देते हैं और फिर इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने से ये क्या हो जाएगा, और मिक्स करने के बाद हम लोग इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि इसका क्या हो जाए, इसका पानी बाहर निकल जाए और इसके कारण से ये क्या हो जाएगा, मतलब इसका थोड़ा कड़वाहट, मूली का जो कसैलापन होता है वो भी निकल जाएगा और ये थोड़ा नम भी हो जाएगा, इसका काफ़ी सारा पानी छूटेगा। मैं आपको दिखाऊंगा अभी। लगभग 10 मिनट रखने के बाद हमने देखा, ये देखिए इसका पानी छूटना शुरू हो चुका है। अब हम इसको बढ़िया से निचोड़ करके निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने अजवाइन, कलौंजी, ज़रा सा कटा हुआ आ, मिर्च ले रखा है और अदरक और लहसुन का मैंने यहाँ पर कूटा हुआ पेस्ट ले रखा है। सबको हम लोग एक साथ मिक्स कर लेंगे और इसको हम लोग क्या करेंगे, अब आटे की लोई के अंदर फिल करेंगे। हमने आटा मिला रखा है और इसकी लोइयाँ बना करके अब इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे कि इस सबको ऐड करेंगे, फिल करेंगे और फिर उसको पैक करके बढ़िया से उसको बेल लेंगे। ये देख सकते हैं इसको हमने इस तरीके से बेला है कि ये साइड से ज़रा सा भी मोटा नहीं है, अदरवाइज़ क्या होता है कि साइड से थोड़ा कच्चा रह जाता है। इसको एक तरफ से ज़रा सा सिकने के बाद हम लोग इसको पलट करके और इसमें क्या लगा देंगे, ऑयल, बटर या घी अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पर हम लोग इसको ऐड कर देंगे। <clears throat> और फिर ये देखिए उसको हमने क्या करना है, पलट करके बढ़िया से, और ये एक तरफ से अच्छा से सिक चुका है। इसमें फिर क्या करेंगे हम लोग, ऑयल, बटर या घी अपने टेस्ट के हिसाब से जो भी आपको पसंद हो वो आप ऐड कर सकते हो। ये ऐड करने के बाद जब मैंने इसको पलटा तो ये देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से फूल गया है। इसको हम लोग साइड से थोड़ा-थोड़ा दबाएंगे भी, हल्का हल्का प्रेस करके, ताकि ये साइड से कच्चा ना रहे। अक्सर होता है क्या, बीच से फूल जाना है और लेकिन फिर भी क्या हो जाता है, साइड से हल्का कच्चा रह जाता है। ये देखिए कितना शानदार मूली का पराठा तैयार हुआ है। मेरे तो अभी से मुंह में पानी आने लग गया। इसको मैं अभी कट करके भी दिखाता हूँ। ये बीच से बहुत अच्छे से पक चुका है, ये देखिए अब ये बिल्कुल रेडी टू सर्व है। और इसको हम लोग आ, सॉस के साथ, मेयोनीज़ के साथ, जिसके साथ भी हमें पसंद हो उसके साथ हम लोग इसको ऐड करके बिल्कुल बढ़िया से सर्व कर सकते हैं। ये मेहमान नवाजी के लिए भी बिल्कुल बढ़िया रेसिपी है। Thank you for.